Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, कुछ दिनों पहले मैंने इंस्टा और यूट्यूब पोस्ट के जरिए आपको ये अपडेट किया था कि मैं रांची से दिल्ली जा रहा हूँ एक बहुत ही स्पेशल वीडियो शूट करने के लिए। तो फाइनली मैं दिल्ली से वो वीडियो शूट करके वापस आ चुका हूँ। नेक्स्ट दो या तीन दिन में वो वीडियो चैनल पर लाइव होने वाला, जो कि मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। वैसे मैं चाहता हूँ कि आप गेस करो और इस वीडियो में कॉमेंट करके बताओ कि दिल्ली जाकर मैंने किस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाया होगा। देखते कितने लोग सही गेस कर पाते हैं। चलिए हम लोग अब आज के टॉपिक की बात करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में तीन बहुत ही इंपॉर्टेंट ऐसे सवाल है जिसका आपको जवाब मिलने वाला है। पहला सवाल तो ये है कि क्या हमें अपने bike को सिर्फ न्यूट्रल में स्टार्ट करना चाहिए या फिर Gear में हम लोग स्टार्ट कर सकते हैं, और क्या Gear में बार बार bike के engine को स्टार्ट करने से कोई नुकसान होता है कि नहीं होता है। दूसरा सवाल ये है कि कई बार जब ट्रैफिक होता है, रेड लाइट होता है, या वैसे भी कई बार जब हमारी bike खड़ी होती है, engine स्टार्ट होता है और bike Gear में होती है, ऐसे में हम काफ़ी लंबे समय तक जो Clutch लीवर है उस Clutch लीवर को लगातार दबा के रखते हैं, bike का engine स्टार्ट है और bike Gear में है, तो इससे Clutch प्लेट की जो असेंबली है उसको कोई नुकसान होता है कि नहीं होता है। और तीसरा सवाल इंपॉर्टेंट ये है कि कई बार जब ढलान होता है, स्लोप होता है, या हमारी जब bike मोशन में होती है, उस टाइम पे बिना एक्सेलेरेटर लिए हम Clutch लीवर को दबा के लगातार स्क्रॉल करते रहते हैं, ढलान में ढुलकते रहते हैं इस तरह से, तो उससे कोई नुकसान होता है कि नहीं होता। तीनों सवालों का जवाब आपको आगे इस वीडियो में मिलने वाला। वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर ले। अब फ्रेंड देखो, सिंपल सी बेसिक वाली अगर पहले सवाल की बात कर ले तो यहाँ पे पॉइंट ये है कि चाहे हम लोग किक से या फिर चाहे हम लोग जो सेल्फ बटन है उसके हेल्प से अपने bike के जब engine को स्टार्ट करने की कोशिश करते हैं तो उस टाइम पे बेसिकली होता यह है कि जो engine का क्रैंक शाफ्ट है वो घूमने लगता है जब हम लोग engine को स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पे बहुत ही सिंपल वाली बात यह है कि जब bike न्यूट्रल में होता है और उस टाइम पे जब हम लोग engine को स्टार्ट करने की कोशिश करते हैं तो उस टाइम पे जो Gear बॉक्स के अंदर में जो इनपुट शाफ्ट है, जो आउटपुट शाफ्ट है, अब यहाँ पे कोई भी Gear जब bike न्यूट्रल में होता है तो ये आपस में कोई भी Gear इंगेज नहीं होता है। जब न्यूट्रल में होता है, चाहे एक दो तीन चार पाँच छः कोई भी Gear हो, कोई भी इंगेज नहीं होता और जिसके वजह से क्रैंक शाफ्ट आसानी से घूम जाता है और engine स्टार्ट हो जाता है। लेकिन जब कई बार bike जो है वो Gear में होती है, कोई सा भी Gear हो सकता है एक से लेकर छह तक, उस Gear में जब हम लोग Clutch लीवर को दबा के engine को स्टार्ट करने की कोशिश करते हैं तो उस टाइम पे बेसिकली होता यह है कि हालांकि Gear आपका कोई सा भी हो एक दो तीन, तो गियर्स तो आपस में इंगेज जरूर होते हैं, लेकिन वहीं पे हम लोग क्या कर रहे हैं कि हम लोग Clutch लीवर को दबा दे रहे हैं तो Clutch असेंबली जो होती है उसके वजह से जो क्रैंक शाफ्ट है और जो Gear बॉक्स है इनका आपस में कनेक्शन जो है वो छूट जाता है, जिसके वजह से जब हम लोग सेल्फ लेते हैं तो बहुत आसानी से जो हमारा क्रैंक शाफ्ट है Gear में भी घूम जाता है। तो अल्टीमेटली बहुत ही बेसिक सिंपल वाली बात यह है कि bike के engine को चाहे आप न्यूट्रल में स्टार्ट करो चाहे Gear में स्टार्ट करो, जितनी बार स्टार्ट करो कोई फर्क नहीं पड़ता है, इससे engine को नुकसान नहीं होता है। ये बहुत छोटी छोटी बातें हैं, तो इन छोटी छोटी बातों का ध्यान न दिया करो और अपने riding का मजा लो। इन चीज़ों की वजह से किसी भी तरह का engine में कुछ तरह का नुकसान नहीं होता है। ये सारी चीज़ें सही और बहुत बार लोग गलती क्या करते हैं कि जब bike चार पांच Gear में होती है, engine बंद हो जाता है तो उसे न्यूट्रल में पहले करते हैं फिर engine को स्टार्ट करते हैं। ऐसा करके भी आप टाइम की बर्बादी कर रहे हो, इसका कोई सेंस नहीं बनता है। तो यहाँ पे आप न्यूट्रल और Gear दोनों में अपने bike के engine को स्टार्ट कर सकते हो।
दूसरा सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार ट्रैफिक होता है, ठीक है, हम लंबे जाम में फंसे हुए होते हैं, जब bike लगातार खड़ी होती है या फिर जब रेड लाइट होता है तो engine क्या है, स्टार्ट है, bike किसी भी Gear में हो और हम Clutch लीवर को दबा के रखते हैं। ये गलत है, ये करने से बचना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने के वजह से जब bike Gear में हो और खड़ी हो खास करके और engine स्टार्ट हो, उस टाइम पे Clutch लीवर को दबाने की वजह से जो Clutch प्लेट है, जो प्रेशर प्लेट है, इनमें कहीं ना कहीं जो स्ट्रेस है वो बढ़ता है, जिससे जो Clutch प्लेट को नुकसान होता है। तो यहाँ पे ये राय होता है कि जब bike खड़ी हो तो उस टाइम पे आप अगर लंबे समय तक रुकना है तो पहली बात तो अगर engine बंद कर दो तो वो भी बेहतर है, क्योंकि पेट्रोल का बच जाता है। फिर भी कई बार हमको अलग अलग कारणों से engine को स्टार्ट रखना पड़ता है, तो वहाँ पे बेस्ट ये है कि अगर आप खड़ी है, बिल्कुल आपको चलाना नहीं है, तो आप न्यूट्रल में कर दो और Clutch लीवर को छोड़ दो, ये ज़्यादा बेहतर होता है। वहीं दूसरी तरफ कई बार क्या होता है, जो थर्ड सवाल भी है कि हम लोग क्या करते हैं कि जब ढलान होता है, स्लोप होता है, डाउनहिल होता है, तो हम क्या करते हैं कि वहाँ पे या तो न्यूट्रल करके या फिर Gear में ही जो Clutch लीवर है उसे दबा देते हैं। जब bike मोशन में होती है, हमने Clutch लीवर को दबा रखा है, तो जो Gear बॉक्स का रोटेशन हो रहा है वो पीछे के चक्के का जो चेन का कनेक्शन है उसके वजह से होता है। यहाँ पे क्रैंक शाफ्ट वगैरह का कोई रोल नहीं होता है, इसके वजह से जो Clutch प्लेट की असेंबली है उसमें नुकसान नहीं होता। बहुत सारे लोग ऐसा सोचते हैं कि ऐसा करने की वजह से Clutch प्लेट जल जाता है, ऐसा कोई सीन नहीं है, मैं आपको बताना चाहूँगा। तो आप ढलान वगैरह में Clutch लीवर को दबा के स्क्रॉल कर सकते हो, ढलान में ढुक सकते हो उस तरह से, लेकिन जब bike का engine हमारी खड़ी हो, engine स्टार्ट हो, bike Gear में हो, तो वहां पे आपको बचना चाहिए Clutch लीवर को दबाने से, इससे Clutch प्लेट को नुकसान हो सकता है। तो फ्रेंड्स ये जो तीन ऐसे सवाल थे जिसका बहुत से लोगों को डाउट होता है, मुझे लगा कि आपको इसके बारे में बताना चाहिए ताकि आपका जो डाउट्स है वो क्लियर हो गए। उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे में और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.